Hello everyone, welcome to electricaldose. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। गाइज यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आप सभी लोगों के लिए MOIL, MOIL LIMITED की तरफ से, जो कि एक गवर्नमेंट कंपनी है। गाइज अभी 15 दिन पहले, 10 से 15 दिन पहले मैंने एक आपको recruitment के बारे में बताया था, MOIL LIMITED में एक recruitment के बारे में बताया था, जहां मैंने आप सभी लोगों को बताया था कि यहां पर कुछ वैकेंसीज आने वाली हैं बी B-TECH वाले कैंडिडेट्स के लिए, डिप्लोमा वाले कैंडिडेट्स के लिए, और क-, कुछ नॉन टेक्निकल वैकेंसियां भी हैं। तो गाइज वहां पर उस टाइम फुल NOTIFICATION नहीं आउट हुआ था, एक शॉर्ट NOTIFICATION के बारे में मैंने आप सभी लोगों को बताया था। MOIL LIMITED है, बहुत ही जल्दी आपको एक recruitment देखने को मिल सकती है। और यहाँ पर दोस्तों जो recruitment है फ्रेशर्स के लिए भी है और एक्सपीरियंस वालों के लिए। गाइज इस वीडियो में हम बी B-TECH वालों को कवर भी करेंगे और डिप्लोमा वालों को भी कवर करेंगे। और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, जो बी B-TECH वाले के लिए वैकेंसी है वो ग्रेजुएट इंजीनियर के नाम से वैकेंसी है। तो इन दोनों वैकेंसियों के बारे में दोस्तों हम विस्तार में बात करेंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोस के NOTIFICATION आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। इसके अलावा दोस्तों आप हमसे telegram पे भी जुड़ सकते हैं। अप्रॉक्स 4000 लोग हमसे telegram पे जुड़ चुके हैं दोस्तों, तो आप भी हमसे telegram पे जुड़ सकते हैं। बहुत सारे ऐसे, अ, इन्फॉर्मेशन वाले जो चीज़ें रहती हैं मैं अपने वीडियो के फॉर्म में कन्वर्ट नहीं करता हूं, तो डायरेक्ट मैं telegram पे डाल देता हूं। और बहुत सारे एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर पेपर, जैसे जैसे एग्जाम्स होते रहते हैं उनके प्रीवियस ईयर पेपर मैं दोस्तों अपने telegram group पे अपलोड करता रहता हूं। तो बहुत सारी ऐसी बेनिफिशियल चीज़ें हैं जो telegram group पे आप ज्वाइन करके उठा सकते हैं। कोई भी चार्ज ऐसा नहीं है telegram पे जुड़ने का, सिर्फ आपको फायदा ही होना है। तो नीचे लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज-, जहां पे से आप ज्वाइन कर सकते हैं telegram को। चलिए दोस्तों ज़्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो की स्पीड 2.0 कर लीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा टाइम आपका बच सके। यहाँ पर दोस्तों हम MOIL LIMITED की ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं और यहाँ पर जो recruitment का सेक्शन है वहां पे हम देखते हैं दो recruitment अभी एक्टिव है जिनकी लास्ट डेट अप्लाई करने की 15 सितंबर है दोनों की, और 11/8 को इन दोनों का शॉर्ट NOTIFICATION आया हुआ था। यहाँ पे पहली जो recruitment है दोस्तों वो डिप्लोमा वालों के लिए और नॉन टेक्निकल वैकेंसियां हैं, जहां पे आप देख सकते हैं recruitment for the post of select grade mine foreman की है और इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजर की वैकेंसी है, ठीक है, ट्रेनी इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजर की वैकेंसी, माइन मेट की, ब्लास्टर की वैकेंसी है। और जो पहली recruitment है दोस्तों वो है recruitment for the post of graduate trainee mechanical और ग्रेजुएट ट्रेनी इलेक्ट्रिकल और मैनेजर सर्वेयर, इनकी वैकेंसी है। तो पहले हम बात कर लेते हैं दोस्तों बी B-TECH वालों वैकेंसी के लिए। चलिए मैं इसका ऑफिशियल NOTIFICATION डाउनलोड कर लेता हूं और आपको बताता हूं क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट इसमें मेंशन है, क्या-क्या चीजें हैं, फॉर्म फीस क्या है, एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ कहाँ होते हैं, इन सारी चीजों पे बात करते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं पहले इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लेता हूं। यहाँ पे दोस्तों मैंने इस पीडीएफ को डाउनलोड कर, कर लिया है। यहाँ पे एडवर्टीजमेंट नंबर है G T slash M G R oblique zero nine oblique two thousand twenty one, ग्यारह अगस्त को ये रिलीज हुआ था, लेकिन इसका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म था दोस्तों वो आज के ही दिन स्टार्ट होना था। तो यहाँ पर देख सकते हैं recruitment for the post of graduate trainee in mechanical electrical discipline and manager surveyor की वैकेंसी है। अगर हम इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लेते हैं तो 25/8 आज के दिन इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा। अप्लाई करने का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को मिल जाएगा। और जो लास्ट डेट है वो दोस्तों 15 सितंबर, आप 15 सितंबर तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब आगे बात कर लेते हैं। अगर दोस्तों हम बात कर लेते हैं गाइस वो जो मैंने पीडीएफ ओपन करके रखी थी वो पुरानी पीडीएफ थी, मतलब जो शॉर्ट NOTIFICATION वाली पीडीएफ थी, ये फुल NOTIFICATION वाली पीडीएफ है। चलिए वही चीज मैंने आपको बताई, 25 तारीख से इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो रहा है, 15 सितंबर तक आप इसको भर सकते हैं। ऑफिशियल जो लिंक है वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं, तो जो Graduate Traniee मैकेनिकल वालों के लिए वैकेंसी है वहां पे आपको बी B-TECH होना चाहिए मैकेनिकल से और इक्विवेलेंट होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों अगर हम Graduate Traniee इलेक्ट्रिकल की बात कर लेते हैं तो दोस्तों आपको पास Graduate Traniee इलेक्ट्रिकल का फॉर्म फिलअप करने के लिए बी B-TECH होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों अगर हम मैनेजर सर्वेयर की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे कुछ वैकेंसियां देखती, मैंने जो सर्वेयर की वैकेंसी है वहाँ पे दो दो क्वालिफिकेशन कुछ मेंशन, चलिए पढ़ लेता हूँ मैं इसको। इसमें जो पहली जो क्वालिफिकेशन है वो है graduate from recognised university diploma in mining and mining survey, या फिर डिप्लोमा अगर आपका सिविल इंजीनियरिंग में है तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। सर्वेयर का जो सर्टिफिकेट है दोस्तों उसके साथ आपको 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, मिनिमम 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और यहाँ पे जो दूसरी और करके दिया हो अथवा डिप्लोमा इन माइनिंग एंड या माइनिंग सर्वेइंग या diploma in civil engineering, minimum 4 साल का एक्सपीरियंस आपके साथ होना चाहिए, आपके पास होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स की, तो जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए 60% है, S C S C S T candidates के लिए दोस्तों 55% आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स होना चाहिए, ठीक है। चलिए अब और हम अगर इंपॉर्टेंट चीज़ों की बात कर लेते हैं, नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात कर लेते हैं, तो मैकेनिकल के लिए दोस्तों यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसी 4 है, इलेक्ट्रिकल वालों के लिए भी 4 है और सर्वेयर के लिए दोस्तों टोटल वैकेंसी 3 है। एज रिलैक्सेशन जो आपको ओबीसी और एससी एसटी कैंडिडेट होने के नाते मिलता है दोस्तों, तो आपको वही एज रिलैक्सेशन मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों जो उसका आपका कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन टेस्ट होगा वो आप देख सकते हैं, the duration of computer based online test will be 90 minute. 90 minute का आपका पेपर होगा, 1.5 घंटे का पेपर होगा। आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे 85, 85 क्वेश्चन, जिसमें से 20 रीजनिंग होगी, 10 इंग्लिश होगी। और इसके बाद दोस्तों आपका जो सब्जेक्टिव नॉलेज होगा उसमें से दूसरा, ये फर्स्ट सेगमेंट में आपका 20 रीजनिंग आएगी, जनरल नॉलेज रीजनिंग 20 और 10 इंग्लिश। इसके अलावा जो दूसरा सेगमेंट आपका होगा वो आपके रिलेवेंट ट्रेड का होगा, चाहे आप मैकेनिकल के हो चाहे आप इलेक्ट्रिकल के हो, तो 55 क्वेश्चंस आपके आएंगे। क्वेश्चन पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों में आएगा। इंग्लिश वाले वर्जन को प्रेफरेंस दी जाएंगी। मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स मैंने आपको बता दिया, 50% मार्क्स आपका होना चाहिए जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए, एससी एसटी और ओबीसी के लिए 40% मार्क्स आपका होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों आपका इंटरव्यू होगा जिसमें आपका 50% मार्क्स कैरी होगा। जितने जितनी वैकेंसी है उसके 6 गुना कैंडिडेट, 6 टाइम कैंडिडेट्स आपको इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्टेड किए जाएंगे, ठीक है। और पर्सनल इंटरव्यू जो आपका 15 मार्क्स कैरी करेगा वो होगा। अगर हम बात दोस्तों एप्लीकेशन फीस की बात कर लेते हैं, लास्ट वीडियो मैंने आपको बताया था 100 रुपए इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फीस होगा। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए, एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए कोई भी एप्लीकेशन फीस नहीं है, ठीक है। अपर एज लिमिट्स की बात कर लेते हैं तो तीस, thirty years, thirty years upper age limit होगा। एज रिलैक्सेशन 3 साल ओबीसी का और एससी एसटी को 5 साल का एज रिलैक्सेशन आप सभी लोगों को मिलेगा। चलिए अब और इंपॉर्टेंट अगर हम चीजों को बात कर लेते हैं दोस्तों, यहाँ पर दोस्तों अगर हम बेसिक पे की बात कर लेते हैं तो जो Graduate Traniee के, के लिए बेसिक पे 50,000 से 1,60,000 के बीच होने वाला है। इनिशियली आपको 50,000 का ट्रेनिंग पीरियड में आपको 50,000 पर मंथ का एक कॉन्सोलिडेटेड अमाउंट मिलेगा, जिसमें कोई भी आपको, कोई भी आपको अदर अलाउंसेज नहीं इंक्लूड होंगे। इसके बाद जैसे आपकी ट्रेनिंग होगी आपको पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार बेसिक से आपको मिलेगा, ठीक है। मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। इसके बाद आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई करने का लिंक मैंने आपको पहले ही बता दिया, किसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
दोस्तों बी B-TECH की कैंडिडेट्स के लिए जो वैकेंसी थी उसमें जितनी इंपॉर्टेंट चीजें थी मैंने डिस्कस करी। चलिए अब आते हैं जो डिप्लोमा वाली कैंडिडेट्स के लिए वैकेंसी है उस पर बात कर लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों जो मैंने बी जो नेक्स्ट रिक्रूटमेंट है, recruitment for the post of select grade mine foreman के लिए जो इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजर की वैकेंसी, चलिए इसके बारे में अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों तो डायरेक्ट हम ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर दोस्तों जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट है आज के ही दिन 25 तारीख को ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट है और लास्ट डेट इसको ऑनलाइन सबमिशन की 15 सितंबर, इसकी सेम वही डेट है। इसका भी अप्लाई करने का लिंक आपको डायरेक्ट वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। पहला जो पोस्ट है दोस्तों वो माइन फोरमैन का है, जिसमें चार वैकेंसी, एक एससी की, एक एसटी की, एक ओबीसी की है और एक यूआर की है। यहाँ पे दोस्तों अगर हम क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं तो आपको टेंथ क्लास होना चाहिए। इसके अलावा possessing valid mine foreman certificate of competency, तो आपके पास माइन फोरमैन का एक सर्टिफिकेट होना चाहिए। एक्सपीरियंस की बात कर लेते हैं तो दोस्तों सिक्स ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको after passing mining foreman competency certificate, ठीक है। अगर हम एज लिमिट की बात करें तो अपर एज लिमिट फोर्टी होगी, ठीक है। पे स्केल दोस्तों आपका बहुत ही ज़्यादा कम होने वाला है, ग्यारह हज़ार सात सौ से इक्कीस हज़ार नौ सौ का पे स्केल होने वाला है। तो यहाँ पर देखिए जो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए भी कोई एज लिमिट नहीं है, जो अदर कैंडिडेट्स हैं उनके लिए जनरल के लिए forty forty years age limit है। नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों ग्रेड माइन फोरमैन की, तो यहाँ पे diploma in mining and mine surveying मांगा है, तो जिसमें दो साल का एक्सपीरियंस मांगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे फ्रेशर्स कैंडिडेट, अगर आप एज अ फ्रेशर भी फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, जो माइनिंग का फॉर्म है दोस्तों, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो that is very good thing, अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो आप एज अ फ्रेशर फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। लेकिन जो पहले दो साल रहेंगे वो दोस्तों आपको बेसिक पे के हिसाब से नहीं मिलेंगे पैसे, मतलब आपको सिर्फ एक कॉन्सोलिडेटेड पे मिलेगा, जो भी आपका बेसिक पे है बारह हज़ार दो सौ के हिसाब से दो साल आपको बारह हज़ार दो सौ मिलेंगे। इसके बाद दोस्तों आपका जो बेसिक पे के हिसाब से अलाउंसेज ऐड होंगे वो मिलेंगे। माइन मेट की जो वैकेंसी है दोस्तों उसमें भी यही चीज़ें मेंशन है। ब्लास्टर की वैकेंसी जो, तो बस दोस्तों आपके पास ब्लास्टर का सर्टिफिकेट होना चाहिए और सेम चीज़ की अगर आपके पास फ्रेशर्स भी फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। चलिए अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों electrical supervisor. Total number of vacancy दोस्तों आठ है, दो एससी की है, दो बीसी की, तीन यूआर की, एक ई डब्ल्यूएस की है। पहली जो क्वालिफिकेशन है दोस्तों देखिए डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग तो मांगा है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके पास आपके पास इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजर का सर्टिफिकेट होना चाहिए। एज लिमिट अगर हम बात कर लेते हैं फोर्टी ईयर्स एज लिमिट होनी चाहिए मैक्सिमम, और एक्सपीरियंस तीन साल का होना चाहिए। लेकिन अगर आपके पास ये सारी चीजें नहीं है तो भी आप फॉर्म को एज अ फ्रेशर भी फिल, फिल कर सकते हैं। कैसे, वो मैं आपको बता देता हूँ। डिप्लोमा इन, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ और करके ऑप्शन में कि डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग तो मांगा, फ्रेशर्स कैंडिडेट सेम ऐसे ही पहले ट्रेनिंग पे रखे जाएंगे। अगर आपके पास ये सारे एक्सपीरियंस है तो डायरेक्ट आप बारह हज़ार दो सौ के बेसिक पे ज्वाइन कर लेंगे। लेकिन अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो आप दो साल ट्रेनिंग पे रखेंगे और जहाँ पे आपको एक फिक्स्ड अमाउंट बारह हज़ार दो सौ मिलेगा और इसके बाद आप इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजर का वहां से सर्टिफिकेट लाएंगे और दो साल के बाद आप परमानेंट कर दिए जाएंगे। दो साल के जो ट्रेनिंग होगा दोस्तों उसमें आपको बारह हज़ार रुपये फिक्स्ड अमाउंट मिलेंगे। लेकिन जैसे ही आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट होती है दो साल, इसके बाद आपको जो पे और अलाउंसेज आपकी कंपनी द्वारा दिए जाएंगे वो सारे ऐड होंगे, ठीक है। तो टेस्ट सिटीज़ की अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों, न्यू दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, हैदराबाद, नागपुर, जयपुर, भोपाल, बेंगलुरु, ये टेस्ट सिटीज़ होने वाली है। अगर हम बात कर लेते हैं कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में तो 90 मिनट का जो पेपर होगा दोस्तों उसमें 10 क्वेश्चन जनरल नॉलेज के, 10 क्वेश्चन रीजनिंग के, सब्जेक्टिव नॉलेज के 80 क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। सब्जेक्टिव नॉलेज के 80 क्वेश्चन आएंगे, 10 क्वेश्चन रीजनिंग, 10 क्वेश्चन जनरल नॉलेज के, हिंदी इंग्लिश दोनों में होगा पेपर आपका। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स की बात कर ले तो जनरल जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए 50 मार्क्स परसेंट और एससी और ओबीसी कैंडिडेट के लिए 40 परसेंट मार्क्स आपके पास कम से कम होगा। एप्लीकेशन फीस की बात करें, सिर्फ पचास रुपये आपकी एप्लीकेशन फीस है। Graduate Traniee के लिए हंड्रेड रुपीज़ थी और यहाँ पर डिप्लोमा वाले कैंडिडेट्स के लिए सिर्फ पचास रुपये एप्लीकेशन फीस है, ठीक है। अपर एज लिमिट की अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों, तो यहाँ पंद्रह नौ हज़ार दो हज़ार इक्कीस के हिसाब से आपकी अब अपर एज लिमिट होनी चाहिए। एज रिलैक्सेशन आपको तीन साल ओबीसी होने के नाते और पाँच साल का एस सी कैंडिडेट्स होने के नाते आपको अपर एज लिमिट मिलेगी, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर मैंने जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें थी इस NOTIFICATION में मैंने सारी आप सभी लोगों को डिस्कस कर दी है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपका कोई भी डाउट होता है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, कमेंट करिए, अप्लाई करने का, दोनों को अप्लाई करने का लिंक मिल जाएगा, मैं आपको लिख दूंगा वहाँ पे जी, अप्लाई जीटी और अप्लाई DIPLOMA CANDIDATES, तो दोनों के लिए मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा अलग अलग सेपरेटली, तो आपको कहीं भी घूमने की जरूरत नहीं है। telegram group को ज्वाइन कीजिए, दोनों का पीडीएफ आपको मिल जाएगा telegram group पे, तो पीडीएफ को भी सर्च करने की जरूरत नहीं है। अगर मुझसे कोई बात छूट गई हो तो आप पीडीएफ से पढ़ सकते हैं और मुझे कमेंट सेक्शन में कोई भी डाउट हो तो पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे इंपॉर्टेंट ऐसे अपडेट हम आप सभी लोगों के लिए मेहनत करके लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks watching this video, see you next time.